Hi guys, welcome back to Optin Influencers. आज हम बात करने वाले हैं shiba INU के बारे में। shiba inu coin आप सभी का फेवरेट होगा और मेरा तो नहीं है खैर, लेकिन फिर भी मैं इसका एक technical analysis point of view से इस पर बात करने वाला हूँ इस वीडियो में। तो इस वीडियो में सिंपली हम लोग स्टार्ट करें, उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, आप Telegram को ज्वाइन कर लीजिए और पिछली वीडियो जो मैंने मैटिक पर डाली है उसके जल्दी से ट्वेंटी लाइक्स पूरे कर दिए तो मैं आपको मैटिक का चार्ट वहीं पर शेयर कर दूंगा। अगर आपको shiba का चार्ट ये वाला चाहिए Telegram पर तो इस वीडियो के जल्दी से जल्दी इसके ट्वेंटी फाइव लाइक्स कर दीजिए, I guess आप लोग कर सकते हैं। एंड अब चलते हैं हम लोग डायरेक्टली वीडियो के अंदर और Telegram पे आ जाना, वहाँ पर चार्ट मिलेगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर shiba INU की। तो वीकली चार्ट की बात करते हैं। वीकली बात करते हैं सबसे बड़े पर्सपेक्टिव में, कुछ इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स एंड कुछ इंपॉर्टेंट जोन्स मिले मुझे। पहला रेजिस्टेंस का जोन ये है छत्तीस चौंतीस तक, ठीक, छत्तीस चौंतीस से लेकर अड़तीस छिहत्तर तक, छत्तीस चौंतीस यानी थर्टी सिक्स फोर्टी थ्री से लेकर थर्टी एट एटी फाइव तक, ये एक जोन है रेजिस्टेंस का। तो अगर आपको shiba INU, अगर आप यहाँ कहीं पे बाय कर रहे हो और आपको अपनी झोली खाली करनी है प्रॉफिट में, तो आप यहाँ तक का टारगेट ले सकते हो। ऑब्वियसली सिंपल बात यही है हमारी। और देखो यहाँ से कितना आपका रिटर्न हो सकता है, सत्तर पचास परसेंट का रिटर्न आपको दे सकता है। ये है एक अच्छा खासा पॉइंट जहाँ तक आप रख सकते हो। दूसरा, अगर मैं आपसे बात करूँ कि shiba INU को आप नीचे की ओर कहाँ देखते हो, तो मैं बताता हूँ। पहले तो प्राइस एक्शन इसका कुछ खास है नहीं, लेकिन जो ये जो विक गई थी ना बहुत पहले, उस एरियाज़ के हिसाब से shiba INU को लेने का सही समय बीस, यानी आप समझ लो दो हज़ार ट्वेंटी ट्वेंटी डबल ज़ीरो से लेकर यहाँ पे twenty twenty two twenty two double zero तक मान लो, ठीक, ट्वेंटी डबल ज़ीरो से लेकर ट्वेंटी टू डबल ज़ीरो तक, यानी दो हज़ार से बाईस सौ के अराउंड, यूएसडी में बता रहा हूँ मैं, यूएसडीटी में, ठीक, तो आप कंफ्यूज मत होना। तो इस एरिया के अराउंड आप shiba को एक्यूमुलेट कर सकते हो, पहली बाइंग है। अब हम चलते हैं ज़रा डेली के चार्ट पे। जब हम चलेंगे डेली पे तो हमें कुछ चीज़ें और क्लियर दिखने लगती हैं कि किस तरह से प्राइस एक्ट किया है। ये देखो प्राइस यहाँ पे आया था इस एरिया के अराउंड, यहाँ से जोन पे यहाँ से बाउंस करा और गया एटलीस्ट यहाँ तक, कहाँ तक गया हमारा, चौंतीस तक, ठीक, चौंतीस तक। हालांकि हमारे रेड जोन नहीं आया, लेकिन मेरा मानना यह है कि रेड जोन विजिट होना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपको शॉर्ट टर्म टारगेट चाहिए तो आप यहीं तक का रख सकते हो, तीस हज़ार, तीस, सॉरी, तीन हज़ार तक का, इकतीस सौ तक और तीन हज़ार के बीच में इस रेड वाले जोन में। लेकिन अगर आपको अच्छा खासा वेट कर लेते हो तो, और shiba में एक बुल रैली देखने को मिलती है तो shiba में यहाँ तक देखने को मिल सकता है सत्तर परसेंट का प्रॉफिट, यानी छत्तीस से लेकर थर्टी नाइन हंड्रेड तक, ठीक, इस एरिया के बीच में दिख सकता है। अब shiba को बाय अगर करना है तो इसी रेंज के पीछे पहले करना है, पहली बाइंग यहीं पर होनी है हमारी। ज़रा मैं ड्रॉ करके बता देता हूँ, इस एरिया में ही हमारी पहली बाइंग होगी अगर होगी तो, जैसे ये वाली एरिया है, और ये कौन सा है हमारा इक्कीस, सॉरी बाईस सौ से लेकर दो हज़ार के बीच में। इसके बाद अगर आपको कोई बाइंग करनी है तो आप कहाँ पे रुकोगे, देख लेते हैं ज़रा हम लोग। एक तो बाइंग की आप ये देख सकते हो सिंपल, जहाँ पे विक गई थी वहीं पे होल्ड कर सकता है, तो आप इस बाइंग के लिए देख सकते हो। ये हमारी हो सकती है, कहाँ पे है, I think at least 1800 के आसपास और दूसरा हमारा ये 1700 के आसपास। बट ये कुछ भी बहुत मजबूत नहीं है। अगर shiba अपने बाईस हज़ार, बाईस सौ या दो हज़ार वाले सपोर्ट से गिरा तो मेरे ख्याल से धीरे धीरे हम लोग यहाँ आ जाएंगे। shiba बहुत लोगों को गरीब बना देगा, ठीक, अगर वहाँ से टूटा, मैं ये बता रहा हूँ। और मैं ये पर्सनली नहीं चाहता, लेकिन अगर जो मैं पर्सनली चाहता हूँ वही चाहता हूँ कि इसने अपने डाउन ट्रेंड को ब्रेक किया था और फिर ये एक नया डिक्लाइन बनाने लगा, तो मेरे ख्याल से चार्ट जो है बहुत प्यारा है बाउंस बैक वाला। अगर आप देखो, ऑब्वियसली मैं shiba का सपोर्ट नहीं करता हूँ उतना ज़्यादा, लेकिन फिर भी बता रहा हूँ आपको कि अब देखो ये जो डाउन ट्रेंड है बहुत प्यारा है। यहाँ से बाउंस किया एक हल्का सा, रेड तक गया नहीं, लेकिन तीन हज़ार का एक टारगेट रख सकते हो। फिर वहाँ से नीचे आया, दोबारा आ रहा है उस जगह पे, उस उस जोन से हल्का सा ये रिट्रेसमेंट कर रहा है। अब परफेक्टली अपॉर्चुनिटी हमारी यही है कि हम इस पर्पल एरिया में पर्पल जोन का वेट करें, या फिर ये पहले रेड जोन का वेट करें, या फिर तीसरा ये रेड जोन का वेट करें। ये तीन टारगेट के जोन में शॉर्ट टर्म में देख रहा हूँ। अगर आपको लॉन्ग टर्म के लिए रखना है तो ऑब्वियसली आप ऑल टाइम हाई का इंतजार कर सकते हो जब shiba बहुत ऊपर जाए, बट मेरे ख्याल से उतना आपको ऑप्टिमिस्टिक नहीं होना चाहिए ऐसे प्रोजेक्ट में। आपको इसमें सिर्फ मुनाफा देखना चाहिए, आपका मुनाफा हुआ आप निकलो बाहर, ठीक। ऐसे प्रोजेक्ट में कभी भी कुछ भी हो सकता है, इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ। shiba swap इनका लॉन्च हो गया था रिसेंटली और उसके बारे में भी बात कर ली है, ज़्यादा कुछ है नहीं। स्वैपिंग तो आपको हर जगह मिल जाएगी। और shiba swap में इन्होंने दो और इसके साथ साथ निकाले हैं, लीश निकाला है, एक बोन निकाला है, तो वो भी कुछ नया उनका दिमाग लगाया है। खैर अभी बात कर लेते हैं हम लोग shiba की अगर चार्ट की। अब हम चलते हैं डायरेक्टली फोर आवर में क्या कर रहा है। तो फोर आवर में आप देख लो, ये हम वॉल्यूम को एक बार लगा लेते हैं, हमें वॉल्यूम लगा लेना चाहिए एक बार। तो वॉल्यूम में हमें क्या दिख रहा है, वॉल्यूम हमें उतनी नहीं देखने को मिली जितनी इस जगह पे हमें बाउंस देखने को मिला था तब मिली थी। तो वॉल्यूम कुछ खास आई नहीं है और इंक्रीज भी नहीं है, वो वॉल्यूम कम है उसके कंपैरिजन में। तो we can say that maybe हमें इस जगह की बाइंग मिले इक्कीस सौ से लेकर दो हज़ार के बीच की, हमें ये बाईस सौ से लेकर दो हज़ार के बीच की बाइंग मिले। अगर मिलती है तो उस जगह से आप टारगेट मिनिमम कहाँ तक रख सकते हो, अपना टारगेट इस बैंड में रखो या फिर इस लाल वाले में रखो, यानी तीन हज़ार के आसपास या फिर छब्बीस सौ से अट्ठाईस सौ के आसपास, इस जगह पर रख सकते हो। मिनिमम आपका एसएल जो होगा वो एसएल इस, इस एरिया से नीचे रहेगा, दो हज़ार से नीचे यानी उन्नीस सौ में करीब तकरीबन रहना चाहिए एसएल, उसके नीचे आएगा तो आपका लॉस हो सकता है। So that is all for Shiba Inu update. I hope आपको अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी प्लीज़ वीडियो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। I will meet you guys in the next video. Thank you so much.